Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर आपको M S physics entrance exam से रिलेटेड सारी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है और भी ग्रेजुएशन Physics से रिलेटेड काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पे डिस्कस किए जाते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और यदि आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो आप उन्हें पर आई बटन के द्वारा जाके देख सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी को याद है, cuet exam 2022 के application form यहाँ पे रिलीज़ हो गए हैं। यदि आपने अभी तक application form नहीं भरा है तो आप उसे जा करके भर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी, या फिर आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं C U E T dot Samarth dot I C dot in से जा करके आप application form भर सकते हैं। जो लास्ट डेट रहेगी application form भरने की वो 6 मई 2022 यहाँ पे रहेगी। प्रीवियस वीडियो के अंदर अपन ने डिस्कस किया था कि cuet exam के अंदर कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रही है। उन सभी यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में डिस्कस करी थी। साथ ही मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ आपके लिए बेस्ट रहेगी फॉर इंटीग्रेटेड कोर्सेज। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे मेरे चैनल से जाकर के देख सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में लिंक से जाकर भी उसे चेक कर सकते हैं। आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि Eligibility क्राइटेरिया क्या रहेगा cuet exam 2022 का, कौन-कौन से कैंडिडेट cuet का एग्जाम यहाँ पे दे सकते हैं, क्या कोई अपर एज लिमिट यहाँ पे है, क्या कोई एज लिमिट यहाँ पे है, क्या कोई क्राइटेरिया यहाँ पे है cuet exam 2022 के लिए। साथ ही मैं आपको बताने वाला हूँ कि पेपर पैटर्न क्या रहेगा, यानी कि मार्किंग स्कीम अपन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि ईच क्वेश्चन कितने मार्क्स का रहेगा, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, और यदि होगी तो कितने मार्क्स यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होगी। ये सभी बातें अपन इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं, इसलिए वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले बात अपन Eligibility की यहाँ पे कर लेते हैं। तो cuet exam 2022 देने के लिए कोई अपर एज लिमिट यहाँ पे नहीं है, कोई भी कैंडिडेट इसके लिए एग्जाम दे सकता है। यहाँ पर कोई एज लिमिट नहीं रखी गई है, there is no age limit for the candidates. साथ ही में जो कैंडिडेट यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ में अभी पढ़ रहे हैं और जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ यहाँ पे पास आउट कर ली है, दोनों ही प्रकार के कैंडिडेट यहाँ पे एग्जाम को दे सकते हैं। चाहे आपने क्लास ट्वेल्थ पास कर ली हो या फिर आप क्लास ट्वेल्थ में इस साल यहाँ पे अपीयर हो रहे हो, अपीयरिंग में भी आप इस एग्जाम को यहाँ पे दे सकते हैं। कोई एज लिमिट यहाँ पे नहीं रखी गई है, आप cuet के लिए अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन आपको जिस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन चाहिए आपको वहाँ की Eligibility भी एक बार यहाँ पे चेक कर लेनी है। हो सकता है कि आप जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो उन्होंने वहाँ पे कोई एज क्राइटेरिया रख रखा हो तो आपको उसे चेक कर लेना है। लेकिन cuet exam देने के लिए आपको यहाँ पे कोई एज लिमिट को चेक करने की ज़रूरत नहीं है। cuet exam आप दे सकते हैं, यहाँ पे कोई एज लिमिट नहीं रखी गई है। लेकिन जब एडमिशन की बात आएगी किसी यूनिवर्सिटीज़ में तो आपको जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है आपको सिंपली उसकी इस वेबसाइट को विजिट कर लेना है और वहाँ पे देख लेना है कि कोई एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है या नहीं रखी गई। लेकिन जो cuet exam है उसको देने के लिए यहाँ पे कोई एज लिमिट नहीं रखी गई है। जो क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट है वो भी इस एग्जाम को दे सकते हैं और जिन्होंने क्लास ट्वेल्व पास आउट कर ली है वो भी इस एग्जाम को यहाँ पे दे सकते हैं, जिसके द्वारा आप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हैं फॉर यूजी कोर्सेज। अब बात अपन कर लेते हैं कि मार्किंग स्कीम क्या रहेगी cuet exam 2022 की।
अपन बात कर लेते हैं मार्किंग स्कीम क्या रहेगी cuet exam 2022 के लिए। तो ध्यान रखिएगा, यदि आप यहाँ पे कोई क्वेश्चन करेक्ट करते हैं तो उसके लिए आपको प्लस फाइव मार्क्स यहाँ पे अवॉर्ड किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, करेक्ट आंसर के लिए यहाँ पे प्लस फाइव मार्क्स आपको दिए जाएंगे और इस पेपर के अंदर नेगेटिव मार्किंग भी होगी। यदि आप कोई क्वेश्चन यहाँ पे गलत करते हैं तो उसके लिए यहाँ पे माइनस वन मार्क्स आपका यहाँ पे काटा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो यदि आप कोई क्वेश्चन यहाँ पे करेक्ट करते हैं तो उसके लिए प्लस फाइव मार्क्स आपको यहाँ पे दिए जाएंगे और यदि कोई क्वेश्चन यहाँ पे आप इनकरेक्ट करते हैं तो उसके लिए आपको माइनस वन मार्क्स यहाँ पे काटे जाएंगे। अनआंसर्ड मार्क फॉर रिव्यू, उनके लिए यहाँ पे कोई मार्क्स नहीं दिया जाएगा। If more than one option is found to be correct, यदि एक से ज़्यादा ऑप्शन फाउंड होते हैं कि वो करेक्ट हैं तो प्लस फाइव मार्क्स उन्हें अवॉर्ड किए जाएंगे जिन्होंने जो करेक्ट ऑप्शन है उनमें से जो करेक्ट ऑप्शन है उसे अटेम्प्ट किया है। If more than one option is found to be correct then plus five marks will be awarded to only those who have marked any of the correct option. यानी कि किसी क्वेश्चन में एक से ज़्यादा ऑप्शन यदि करेक्ट है तो उन्हें यहाँ पे प्लस फाइव मार्क्स दिया जाएगा जिन्होंने उन करेक्ट ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन चूज किया है, ध्यान रखिएगा। और यदि सारे ही ऑप्शन करेक्ट है, if all the option are found to be correct, तो प्लस फाइव मार्क्स उन्हें अवॉर्ड किए जाएंगे जिन्होंने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है। ठीक है, तो यदि किसी क्वेश्चन में एक से ज़्यादा ऑप्शन सही है तो प्लस फाइव मार्क्स उन्हें मिलेंगे जिन्होंने उन एक से ज़्यादा ऑप्शन में से कोई ऑप्शन लगाया है। और यदि किसी क्वेश्चन में सारे ही ऑप्शन सही हैं तो उन्हें यहाँ पे प्लस फाइव मार्क्स दिए जाएंगे जिन्होंने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया था। यदि आप कोई क्वेश्चन यहाँ पे अटेम्प्ट करते हैं और वो क्वेश्चन सही है तो उसके लिए आपको प्लस फाइव मार्क्स मिलेंगे। और यदि यहाँ पे आप कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं वो क्वेश्चन गलत है तो उसके लिए आपके माइनस वन मार्क्स यहाँ पे काटे जाएंगे। तो ये मार्किंग स्कीम रहेगी cuet exam 2022 के लिए। Eligibility क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया है और यदि आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन काफ़ी सारे अपडेट डिस्कस करने वाले हैं cuet exam 2022 से लिए, इसलिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thanks for watching, please like subscribe my YouTube channel.